कि हेलो एवरीवन सो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं परसनावली 3.2 पिछली वीडियो में हमने कोश्चन नमबर नंदराता किया था अब हम कोश्चन नमबर 16 से स्टार्ट करेंगे तो चलिए बता देते हैं यह राग कोश्चन नमबर 16 एस कर टू यह और हमें प्रूब करना है हमने मल्टिपलाई करा एस को निकालने के लिए एंट वे तो इसकी समें यह इसमें यह इसमें 104 10 202 जीरो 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 पिशेट को जीरो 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 टू ठ्री अ मैं हमने एट्टे कर निकाल लिए ऐसे करके अब हम एक क्यूब तो हम इनकी प्लिप्लाइब करेंगे 555 0 16 ऐसे हम इनकी ब्लिप्लाइब कर लेंगे तो यह एक यूब आ जाएगा अब हमको क्या निकालना प्रोव क्या करना एक यूब माइनस 6a2 तो 6a2 कहां से निकाल लेंगे a22 को 6 से मर्टिप्लाइब कर देंगे फिर 7a निकाल लेंगे फिर 2a तो यह आगे हमारा यह अब हम इसमें से यह माइनस करेंगे एक यूब में से 6a2 तो देखे हमने इसमें से यह माइनस कर दिया तो यह आया अब हम इसमें प्लस करेंगे 7a प्लस करेंगे तो यह हमने प्लस कर दिया तो यह आ गया अब हम इसमें प्लस करेंगे 2a तो देखे यह सब जीरो आगया तो हमें 0 यह प्रूव करना था तो कोश्यन नमबर 7 यह बहुत इसी है तो एसको निकाल लेंगे हमने यह निकाल लिया है ऐसे मल्टिप्लाई करके और फिर आपको लग रहा होगा कि हमने पहले से कोश्यन क्यों किये हुए है तो हम पहले वीडियो बना रहे थे उसमें थोड़ी मिश्टेक हो गई थी इसलिए मैं दुबार से बता रहा हूं है तो वेखर इसके निकाल लिए वह मैइनस के टुवाई इधर आके प्लस आओ गया यह थे यह दोनों शेयम है तो के अ करड़ावोन करेंगाच क्रूब कुेश्चन है क्रूब हूमे करना कि यह दुनों इकौल है सुभी हमने लैफ्छन साइड कर निकाल लिया अब करेंगे मल्टिप्लाइ करेंगे वन करेंगे माइनस करेंगे तो यह हो गया और कोस अलफा माइनस अलफा अब इनकी मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह आ जाएगा तो चलिए अब हम आगे स्टार्ट करते हैं अब यह इसको करते हैं साइन अलफा प्लस कोस अलफा हम टू को से अलफा का फॉर्मूला कैसे लगाएंगे माइनस के साइन अलफा थो कोस इसका अलफा बाहएंगे कि माइनस की वाइब दिया क्या होजागा साइन अल्फबाइट तु तु कोज अल्फबाइट तु अब जैसे अम अंदर मॉल्टिप्लाइब करेंगे ते क्या हो जाएगा कोस टू कोस अल्फबाइट तु तु समझे माँ आगे विसे अम अल्फबाइब करेंगे माइनस टैन अल्फबाइट तु क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा तु कोस अल्फबाइट तु । 1 लो साइन अलफा और ये साइन अलफा साइन अलफा कोंके से लिखेंगे तू साइन अलफा वाई टू इन तू इन तू कोस अलफा वाई टू से यहां से लगाई और ये प्लस है 1 माइनस तू साइन स्कएर अलफा वाई टू यहां पर भी हम ऐसी करेंगे सिर भन माइनस तू साइन स्कार अलफा वाई तू देखिए यह टू साइन स्क्वार आलफा बाइटू हो गया तो इससे यह कट गया यह अब क्या बचा वन और अब यह देखिए तू कोज आलफा बाइटू कर आगई पर यहां अब क्या ओजाएगा सस्टे मैनस तूऊ ऐन तूबू क्यों और अब जब इसके अंदर president करेंगे क्या आप तू को आलफाह टू य् phrase साएगा और यह वागशान और मैनस का अब हम इसे उसी रूफ में लिख देंगे टैन एलफा बाइट टू ठीक है आगे समझ में विदिस से यह कट हो जाएगा और यह भी देखिए ऐसे ही हो जाएगा इसे भी हम ऐसे लिख लेंगे साइन एलफा बाइट टू कोस एलफा बाइट टू और यह देखिए जब यह अंदर जाएगा तो यह क्या हो जाएगा माइनस का तू कोस एलफा बाइट टू साइन एलफा बाइट टू और यह फ्लस टैन एलफा बाइट टू और यह पॉलस का तू साइन एल फ़गा对के से serसे कट गोग जाएगा और ये देखिए 2 sin 2 2 sin 2 2 sin 2 2 sin 2 2 1 देखिए यहां पर 1 बचा यहां पर 10 2 बचा यहां पर 10 अल्फा बचा और यहां पर 1 जेश का बचा को में कराहा है प्रूव को एक सेक्ड़ जो आपको जो पिछले कोश्यों में कराहा रख्के देना पाईने कोई डाउट हो तो आप कमेंड करें प्रूश सकते हैं तो देखिए प्रूव हो गया ही डॉना थे हैं चांगे लेफ्ट हेंड साइड इक वर्ड हैंड अगर इसमें भी कहीं पर कुछ डाउट तो आप कमेंट करके पूश सकते हैं वैसे तो मैंने सही से कराई दिया है देखे को साथा वाय टू कोम क्या लिख सकते हैं 1-1 देखे को स्थख़ ठीट का क्या सुत्र होता है एक सेकिंड वीडियो थोड़ी recommend कि इसके कितनी सुत्र होतना है एक सुत्र होता है 1-2-2-1 इसकुए ठीटा तो यहां पे खाली ठीटा था तो इसलिए ठीटा बाइट 2 ठीक है न है प्लस यह टैन थीटा क्या होता है साइन थीटा पूल्ट थीटा तो वही सुत्र लिखा है और साइन अलफा क्या होता है वोग साइन टूल फाकर तो इसमें अलफा था इसलिए यह तू यहाँ पर आगया कि अगो इसके जैसा यहां पर हुआ और इसके जैसा यहां पर यहां पर अगर जाहर समझ में ना आ हो तो कमेंड करके पूछ लेना चली अब एक कोश्चन इसलेंट नहीं है एक कोश्चन करा देंखें चलिए 200 कोश्चन बड़ा को सब neutrally number 20 कि किसी स्कूल की पुस्तकों की दुकान में दथ दरजन रसायन भी अट दर जिंबौति भी गयान और हम आपको बताते हैं बहुत जली भी भी घ्ञान भी इस्टार्ट करने वाद है स्पर दस दर दर जिंख अर्थ सास्त्र की पुस्तके हैं इन पुस्तकों का विक्रे मुल्य एक जो की एक किताब का है यह पुस्तक का है वह क्रम से 80-60-40 रुपे परती पुस्तक आव यू बीजगनित के प्रियोग द्वारा ग्याद कीजिए कि सभी पुस्तकों को बेचने से दुकान को कुल कितनी ध डश्ज़ौं दरद्रद एकज़ा तो हमें किताब का निकालना तो एक ड़न में कितना होते हैं बारा तक यते बारा से मल्टिप्लाई कर देंगे तो ये एक किताब के लिए आ जाएगा चलिए 12 से मल्टिप्लाई कर देते हैं कि 120 चान में 120 और ये 12 यहां से हट जाएगा और देखिए इनका जो मूल्य देख लेते हैं बर्ति किताब का वो कितना है मूल्य है हो कितना है असी साट चालिस क्योंकि हमें एक का निकालना है तो एक हमने 12 से कुना कर लिए तो अब हम इन दुनों को मल्टिप्लाई कर देंगे तो चलिए तो कुल धन्जाती आ जाएगा एक सुबीस साट चालिस अर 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 अथे चानवे सो चाहन में यह होगा साय दिसका न तो फिछ चाहन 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 तीन तीन तेन तालिक सो यह क्योंकि प्लस कर लिए ना दाना था नहीं तो ऐसे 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 तुपलस कर लिए तो अगा तो अब हम इसे प्लस कर लिए तो प्लस करके कितना एगा जीरो जीरो चैंट आठ साथ 15 और चैंट कि एक किस कि पांचर चार्णो और ठारा दो वीज़ तो वीज़ा एक सो साथ इसका मूल लिया हो जाएगा तो यह था कुश्चन तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में एक्ससाइज 3.3 करेंगे उसे भी देखना और यह वाला कुश्चन जो था यह वाला यह वाला अच्छे से करना यह इंप्रोटेंट कुश्चन है ओके तो थैंक यू पर वोचिंग में हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को लाइक जरूर करेंगे तो थैंक यू